रोजगार सिर्जन की संभवनाई भी बढ़ती हैं और विकास के मात्यम से प्रतेक नागरिक तक सासन की योजनाओं का लाभ भी आसानी से पोँचाये जा सकता है ये रोजगार और स्वावलंबन की आधार भी बन सकती है लेकिन नगरिय छेत्र में और नियोजीत और अवैग सबसे पहले आपके दर्सन होते थे एक बड़े से धेर पर एक बड़ी सी पहाड़ी पर वो कूड़े का पहाड़ हुआ करता था लेकिन आज प्रदान मंत्री मोदी जी ने स्वच भारत मिशन के अंतरगत जिस बड़े अभियान को आगे वढ़ा करके लोगों के जीवन में ब्यापक प्रिवरतन काउसे माध्यम बनाया उनमें से नगरिय चीवन को स्वच सुन्दर बनाने के साथ साथ आधुनिक तकनिक का उप्योग करते हुए हम सब सॉलिट वैस्ट या किसी भी प्रकार के वैस्ट को वैस्ट में बदलने के लिए कारे कर सकेंगे इस दृष्ट से आज नगर निगम की ये पहल अत्यंत सरानी है और मुझे विश्वास है कि यहां गोरकपुर को वास्तिविक रूप से स्मार्ड सिटी के रूप में स्थापित करने में इसकी बड़ी भूमिका होगी एंटी पीसी को इसके लिए मैं हिर्दे से धन्यबाद देते हुए इ योवेनों हम सब इस बात को जानते हैं कि अब तक कूड़ा कलेक्शन या सॉलीड वेस्ट का उचित प्रबंदन न होने के कारण जितना भी कूड़ा निकलता था जितना भी सॉलीड वेस्ट निकलता था यहां ऐसे ही कहीं फेंग दिया जाता था अलग-अलग यानि गोरकपुर महानगर का भी एकला बंदे पर गिरा दिया जाता है ऐसे ही महेसरा में गिरा दिया जाता है कोई गुलरिया में गिरा देता है कोई चोरी चोरा के पास कोई बढ़ल गंज के पास कोई पिप्राइच में कहीं अलग अलग जगए और 20 सड़क के किनार यानि सड़क के किन इंट्री पॉइंट पर ही लोग गिराते थे पेड़ाम क्या होता था जो कोई भी आता था सबसे पहले इंट्री पॉइंट पर उसके दर्सन होते थे कुड़े से वो देखता था कुड़ा सीटी में कितना भी विकास आप करा लीजिए वो उसमे पानी फिर जाता था लोग बोलते थे देखो कितनी गंदगी है यह उसी से ही क्यूब्स में बन करके और उस प्लांट में जाएगा तो अप लांट वहां पर इसका उप्योग करेगा चार कोल बनाने में कंपोष्ट बनाने में वहां से सिएंजी बनाने में उससे पावर जो बनेगी विजली जो बनेगी इन सब के लिए इसका उपयोग हो जाएगा और इसके बदले में नगर निगम गोरकपुर को अगले 25 वर्स के अंदर 600 क्रूर रुपे से अधिक की बचत भी होने जा रही यानि आम के आम और गुठली के दाम आपको कूड़ा प्रबंदन के कारे के लिए अपने खर्चे से जो प्लांट लगाते हैं उसको चलाने में जो खर्चा आता उससे आपकी बचत हो गई आपको क्योल कूड़ा का कलेक्शन करना है और उसको वहां तक पहुचाने में मदद करना है बाकी प्लांट चलाने की जिम्मेदारी एंटी पीसी की वहां की सारे खर्चे की विवस्ता एंटी पीसी की यवाल एंटी पीसी को उस प्लांट को चलाने के लिए पांसो टन कूड़ा प्रतिदिन चाहिए अकेले अगर हम फिर पिपराई चोरी चोड़ा पीपी गांज केंपियर गांज सेजनवा उनवाल गोला उर्वा बजार बढ़ल गांज इन सभी अन्यनगर निकायों को देखेंगे इन सभी नगर पंचैतों से भी जो कूड़ा आएगा यहां 200-200 तन के आसपास आएगा इन सभी को अगर हम कलेक्टिव करके इस सॉलिट वैस्ट मैनिश्मेंट से जुड़े वे इस कारिक्रम के साथ जोड़ सकेंगे ते सभी नगर निकाय साप सुत्रे दिखाई देंगे और नगर निकायों को स्मार्ट सिटी के रूप में स्थापित करने के प्रधान मंत्री जी के विजन को हम जमीनी धरातन पर उतारने में सायता मिलेगी और जो कोही भी गोरक पुराएगा एक तो उसके सामने अच्छा मैसे जोगागर वारानासी की तरब से आ रहा है तो बढ़लकंज में कूड़ा नहीं दिखाई देगा नौसर्ण में कूड़ा नहीं दिखाई देगा लखनों की ओर से आ रहा है तो सह जनुवा में कूड़ा नहीं दिखाई देगा या फिर कहीं इधर आपका देवरिया की तरब से आ रहा है तो चोरी-चोरा में कूड़ा की दरसन नहीं होंगे कुशी नगर की ओर से आ रहा है तो नंदा नगर के पास आपको कोड़ा के दरसन नहीं होंगे महराज गंज की तरब से आ रहा है तो गुलहरिया के पास कोड़ा के दरसन नहीं होंगे पीपी गंज की ओर से आ रहा है तो वहां पे आपको महेसरा में पूड़ा के दरसन नहीं होंगे बलके एक साप और सुन्दर गोरकपुर दिखाई देगा तो यहां हमारी सहर की पैचान होगी और उस पैचान से गोरकपुर के नागरिकों के प्रती लोगों के मन में एक सम्मान का वहाओ पैदा होगा एक स्वचिता में आपकी पैचान दूसरा आधनिक तकनिक का उप्योग करते वे हम इस कारिक्रम के साथ जुड़ेंगे यहां का पैसा बचद होगा तो उसको विकास के विभिन कारियों में उस पैसे का उप्योग क्या जा सकता है तीसरा बिजली की बचद करने के लिए एंटी पीसी के माद्यम से जितने भी नगर निगम और सरकारी भावन होंगे वहां पे अपने खर्चे से सॉलर पैनल लगाया जाएगा और सॉलर पैनल से यानि जो बिजली पैदा होगी उस बिजली से जितना आप जलाएंगे उतने का ही आप पैसा देंगे सेज जो अत्रिक्त बिजली उससे बनेगी उसका पैसा NTPC अपना काटेगा प्लांट लगाने का काटेगा यानि यहाँ भी एक बड़ा कार्य है गोरकपुर नगर निगम के लिए गोरकपुर के सरकारी भावनों के लिए आज NTPC इस कारे को कर रहा है NTPC को इस अभिनो प्रियोग के लिए मैं हिर्दे से धन्यबाद देता हूँ और तीसरा नगर निगम की ओर से विकास के नगर निगम में विकास की 234 करोड रुपे की प्रियोजनाओं का अज लोकारपन और सिलान्यास का कारेकरम आज यहाँ पे में पारसदों के माद्यम से जन प्रतनिदियों के माद्यम से जो प्रस्ताओं समय समय पर आये हैं अलग-अलग योजना के वे स्मार्ट सिटी मिसन में होंगे यहाँ पे बितायोग के सिपारिसों से समंदित होंगे अन्य विभिन वो प्रियोजनाओं से जुड़े वह नगती चेत्र में ब्यक्ती सीले बसता भी है उसको अच्छी सड़क मिल जके जल निकासी की प्रॉपर विवस्ता हो सके इस्टीट लाइड की सुविधा मिल सके अच्छा विवस्ता मिल सके सीटी फॉरेस्ट को हम डेवलब कर सकें केवल कंक्रीट केई भवन नहों बलकि अपना सीटी फॉरेस्ट भी हो इस प्रकार के सभी कारिक्रमों को आगे बढ़ाने के लिए आज यहां पर 234 करोड उपे की पर्योशनाओं का लोकारपन और सिलान्यास का कारिक्रम भी हो रहा है जिसमें गोरगपुर का एक मियावाकी फारिष्ट घना जंगल सीटी के अंदर सीटी से जड़ा हुआ यहां नगरचेतर में एक लाग वर्ग मीटर में यहां डेवलब करने का कारिक्रम हो रहा है और इसका भी अस्तापना का कारिक्रम आज हो रहा है एक कियर सेंटर की स्थापना जो बुजर्गों के लिए कियर सेंटर की स्थापना कारिक्रम जो जो बुजर्गों के लिए कियर सेंटर की स्थापना कारिक्रम जो जो बुजर्गों के लिए कियर सेंटर की स्थापना जो बुजर्गों के लिए कियर सेंटर की स्थापना कार कार गहें CCTV से कवर होंगे वहां की विवस्ता ट्रैफिक का आटो मोड पर संचालित होगा लेकिन अगर कहीं किसी ने सुरक्सा के साथ खिलवाड करने का प्रियास किया कोई चोरी डखैती डालने का प्रियास किया तो CCTV कैमरे में सब कुछ कैद होता रहेगा अब कोई देखती यह नहीं कहे पाएगा कि मैंने यह नहीं किया है वो तो कैमरा सब कुछ बोल देगा सब कुछ बता देगा और वे सभी चीज एक जगे से मोनिटर की जा सकती हैं वहाँ भी आज नगर निगम के द्वारा उसके स्थापना का कारिक किया जा रहा है एनिमल बर्थ कंट्रोल से विवस्ता गार बेस ट्रांस्पर स्टेशन की स्थापना और अन्य तमाम कारियों को आगे बढ़ाने के साथ साथ एक अभीनों कारिकरम के साथ आज गोरकपूर स्मार्ड सिटी की रूप में स्थापित करके नगरिय विकास का एक मौडल के रूप में अपने आपको पोज करता था कहता था साथ आएंगे जाम में फंस आएंगे आज भायो बेनों गोरकपूर में सभी परमुक मार्ग फोर लेन सिक्स लेन की हो चुकी है अन्य मार्गों को भी उस रूप में बदलने की कारवाई चल लई है जैसे आपने देखा होगा गोरकनाथ मंदिर के पूरवी गेड से ले करके स्पोर्स कॉलेज तक और मेडिकल कॉलेज तक का मार्ग अब फोर लेन में बदल चुका है एकदम सिंगल लेन का मार्ग था आज फोर लेन में आप जाएंगे जिस दूरी को तैक करने में पहले आदा घंटा लगता था आज उस दूरी को मातर पांच मिनिट में आप तै कर देंगे समय की भी बचत होगी लेकिन साथ साथ विकास की धेर सारी सम्भावनाएं उस रूट पर बदलती भी बनती भी दिखाई दे रही है ऐसे ही अन्य मार्गों पे भी कारे हो रहे है हमें विकास की सोच के साथ आगे वढ़ना पड़ेगा आज ये गोरकपुर की पैचान बन रही है अच्छी सड़के जल निकासी आपने देखा होगा तीन वर्स पहले तक एक बारिस पड़ती थी अगर एक घंटा बारिस पड़ गई आधा गोरकपुर जल मंगन हो जाता था दो दो तिन तिन दिन तक पानी भरा रहता था लेकिन आज गोर्दोह और नाले के विकास के साथ जिस परकार के कारिकरम आगे वड़ रहे है गोरकपुर के नाले और नालियों की सफाई करके समय से इसको तयार किया जाता है पिर्णाम है गोरकपुर में अब जल जमाओ की समावना कम है और जैसे जैसे ये सभी पर्योजनाई मूर्त रूप लेंगी आप देखेंगे कि गोरकपुर में जल जमाओ की समस्या का स्थाई समाधान हो जाएगा इसी प्रकार से गोरकपुर क कॉलेज स्वाइम और स्वास्त था आज ब्यारे मिनिकल कॉलेज नकेवल गोरकपुर के लिए बलकि पूर्वी उत्तर प्रदेश पस्य में उत्तर बिहार और नैपाल की तराई के एक बड़े भुभाग के लिए स्वास्त का प्रमुक केंद्र बना हुआ है सुपर स्पेसिलि सम्मामनाया के वड़ी है फटलाईजर रामगरताल ये सभी एक नई पैचान गोरकपुर को दे रहे हैं और इस नई पैचान के साथ गोरकपुर के प्रतेक वासी का जुड़ना उतना ही महत्तफुन होगा और सिदिस से आज ये सभी कारिकरम आगे बढ़ाने के कारे हो रहे हैं मैं सार्दिय नौरात्री की प्रतम तिथी पर गोरकपुर को मिल नहें इतने धेर सारे उपहार के लिए चायवाहा सॉलिट वैस्ट मैनिज्मेंट के लिए एंटी पीसी के साथ मूयू का ये कारिकरम सरकार नगर निगम और सरकारी बहुनों में सॉलर पैनल लगाने की कारवाई को लिए एंटी पीसी को दन्यबाद देता हो नगर निगम की इस पहल का अविनन्दन करता हो गोरकपुर वास्यों को इसका जो लाब मिलेगा एक सॉलर सिटी के रूप में गोरकपुर की पैचान बनेगे एक स्मार्ड सिटी के रूप में गोरकपुर को आगे बढ़ने बढ़ने में मदद मिलेगी इन सभी कार्यों के लिए गोरकपुर वास्यों को बढ़ाई देते हुए 234 करोड उपे की इन परियोचनाओं के लिए जगजन्नी मा भगवती के सिचणों में प्रणाम करते हुए गोरकपुर वास्यों को करता हूं कि विकास के सोच के साथ हम लोग निरंतर आगे वड़ते रहेंगे आप सब के प्रति मेरी सुपकामना है धन्यबाद जैहिं